इस्टबुल्ला और इस्राइली सेना इस्राइल लेपनान सीमा पर करीब रोजाना गोलीबारी कर रहे हैं एक बार फिर इसकी बिहानक तस्वीर शनिवार को देखने मिले लेपनान की ओर से बीते दिन कई ओपरेशनों को अन्जाम दिया गया इस्टबुल्ला लड़ाकों ने अल एहमदी और कैफर रुमाने शहरों समेथ कई लिबनानी शहरों पर इस्राइली हमले का जवाब दिया तड़के ही लड़ाकों ने कमान समभालते हुए उत्तरी कमान के मुख्याले और 51 वे डिवीजन के रसत देश को निशाना बनाया समोन दावा किया कि अमियाहत पर दरजनों ग्रेट टाइप के रॉकेट भी दागे इससे उत्री इस्राइल की आग अलग बस्तियों में सायरन बजने लगे जिन में अविविम, हैलिफलेट, सफद, हमूका, डाल्टन और बीरियाह के शहर सामिल है वह हिजगुला की अंटी आर्मर यूनिट ने इस्राइल की रुवेशियात अल आलम मिलिटरी साइट को जिबदीन मिलिटरी साइट से जोडने वाली सड़क एक इस्राइली मरकबा टैंग को अंटी टैंक गाइडेड रॉकेट से उड़ाया दावा है कि ये सटीक हमला डैंक पर निशाना बना कर किया गया था जिससे वह तुरंत आप के हवाले हो गया और जल कर खाक हो गया समू ने दावा किया कि दोनों हमले अल-अहमदिया शहर में इस्राइली हमलों के जवाब में हुए यही नहीं क्रतिरोध ने तबराया जील के पश्चिम में अमियाद के दक्षिम में एली फ्लेट पर हमला किया दर्जनों ग्रेट टाइट के रॉकेट एक इस्राइली बेस की और दावे गए जिसमें 282 आर्टिलिरी बिगेट गोलान का मुख्याले हैं ये बिगेड अपने हथियारों के लिए मुख्याले और भंडारन सुविधा के रूप में बेस का उव्योग करती है जिसमें तोप खाने और सटीक हमला करने वाले हथियार शामिल है बताया गया कि हमले से कई इसराइली बस्तियों में सायरन बजने लगे इसके लावा हिजबुला की मानव रहित वायू सेना ने माले गोलान बैरकों पर हमला किया बेस की ओर एक तरफा हमला करने वाला ड्रून लॉंच किया गया इस से सायट किसैनिकों और अधिकारियों के ठिकाने और आवसी ये इलाके बुरी तरह प्रभावित हुए जो 810-वी शेत्रिये ब्रिगेट के तहत वहीं लड़ाकों ने 769-वी शेत्रिये ब्रिगेट की स्थापना स्थिती पर एक तरफा हमला किया इस दोरान कई ड्रोनों के जुन्ड एक साथ लॉंच किये गए जिससे इलाके में जम कर तबाही मचाई बताया जाता है कि ये तीनों हमले कैफर रुमाने शेहर पर इस्राइली आक्रमण के जवाब में किये गए वहीं हिजबुला के डिप्टी लीडर नईम कासिम ने नितन्याहों को चेताते हुए कहा कि लेपनान पर पूर्ण पैमाने पर युद्ध से दोनों पक्षों को भारी नुकसान होगा इस्राइल की उत्री हिस्से में सैकडों हजारों इस्राइली विस्थापित होंगे अगर इस्राइल युद्ध छेड़ता है तो हम उसका सामना करेंगे हिजबुला का युद्ध में जाने का कोई इरादा नहीं है हमारा मानना है कि योब योगी नहीं है यदि वो सोचते हैं कि इस तरह की युद्ध से एक लाख विस्थापित लोग घर लोट सकेंगे, तो हम ये चेतावनी देते हैं, लाखों और विस्थापितों से निपटने के लिए तयार रहे हैं, जब तक युद्ध जारी रहेगा, लिबनान से गाजा के लिए हिजबुला का समर्थन जारीद हैगा, तता इसराइली आक्रमण के जवाब में समर्थन में वृद्धी होगी, गौर तलब है कि इसराइल के चैनल 13 ने एक वरिष्ट इसराइली अधिकारी के हवाले से बड़ा बयान दिया, उन्होंने बताया कि नेतन्याहू आने वाले दिनों में पूरा करने के करीब हैं और अब उनका ध्यान लेबनान के साथ देश की उत्री सिमा पर होगा